चोपड़ा जो कि इस यूटूब चनल पर मैं हरसाई चोपड़ा आपका हर्दिक स्वागत करता हूँ मेरे प्यारी बचो नी 24 रजल्ट और पेपर लीक को लेकर आज दिल्ली हाई कोट में हीरिंग थी और दिल्ली हाई कोट में हीरिंग के दोरान कोट ने कहा कि काउंसलिंग पर इस्टे नहीं लगाया जाएगा और नेशनल टेस्टिंग एजनसी से रिपलाई मांगा है ये सुप्रिम कोट में भी यही जज्जमेंट था सुप्रिम कोट की तरब से भी और हाई कोट की तरब से भी यही जज्जमेंट आया है इसमें अभी जो नेक्स्ट हीरिंग है regarding वो जुलाई 5 को है तो मैं आपको बता दू मैंने पहले भी आपको एक वीडियो बना के बताया था कि एक ही matter के related जो भी cases होते हैं जैसे high court में होते हैं supreme court में होते हैं तो उनका जो decision होता है उसमें वो supreme court का decision ही मानने होता है high court भी इन में पहले decision देता नहीं है और किसी case में ऐसा होता है कि supreme court से supreme court में जो भी high court से इसके connected matter हैं वो supreme court में merge कर दिये जाते हैं सारे के सारे तो इसमें जो supreme court का फैसला रहता है वही high court वो फैसला देता है या फिर उस case को forward कर दिया जाता है supreme court को तो ये जैसा कि कल का फयसला था सुप्रेम कॉट्ट का, वैसा ही फयसला आज दिल्ली हाइक कोट ने दिल्ली हाइक कोट का भी यही कहना है कि हम कांसलिंग पर स्टें नहीं रगा सकते, कांसलिंग जारी रहेंगी, और NTS से reply मांगा है, यही reply सुप्रेम कोट्ट ने भी कल मांगा था अभी हो सकता है कल सुप्रिम कोट में रजल्ट को लेके एक जो पिटिशन दाइर की गी थी उसकी सुनवाई कल हो सकती है जहां तक है कल ये केस लिस्टेड हो सकता है तो जैसे ही इसकी सुनवाई का जो भी अपडेट आएगा मैं आपको इन्फॉर्म कर जानकारी थी दिल्ली हाई कोट से मिलेंगे नई अपडेट के साथ में नए वीडियो में तब तक के लिए जैहन